Hello everyone and welcome to BYJU'S Exam Prep. Welcome to our 3 PM session. So आज एक स्पेशल सेशन होने वाला है जिसमें हम हिस्ट्री तो पढ़ेंगे ही, साथ साथ एक पेपर वन का सरप्राइज एलिमेंट भी होने वाला है जो आपको एंड में रिवील होगा। ओके, कमेंट सेक्शन के अंदर आप गेस कर रहे हो, गेस करते रहो पूरे सेशन के अंदर, अ, देखते हैं कितना आपको गेस ठीक होता है। तो गेस आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं, करते रहिए आप गेस, लेकिन एक सरप्राइज एलिमेंट आपको रिवील किया जाएगा सेशन के बिल्कुल आखिरी में। So good afternoon everyone, welcome to BYJU'S Exam Prep, welcome to our 3 PM session. आज हम करने वाले हैं अगेन, जैसे हमने सुबह टेस्ट किया था अपना हिस्ट्री का, जहाँ पे हमने मिडीवल क्वेश्चन किए थे, मॉडर्न क्वेश्चन किए थे, यहाँ पे भी हम सेम वे में अपने मिडीवल क्वेश्चंस करने वाले हैं एंड कुछ एक मॉडर्न के भी क्वेश्चन होंगे। ओके, तो keep on joining guys and good afternoon everyone. Okay, so I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, तैयारी अच्छे चल रही होगी आप सभी लोगों की। ओके, एक मिनट रुकिए। हाँ जी, तो सुबह हमने एक, एक सेशन किया था, आई होप उसके बाद आपने सबने पढ़ाई की होगी अच्छे से, क्योंकि मैंने आपसे सुबह ही कहा था कि साढ़े दस बजे से हमने सेशन किया है, साढ़े ग्यारह तक हमने किया था आई थिंक, उसके अराउंड तक किया था। देन उसके बाद मैंने आपसे कहा था कि तीन चार घंटा आपको पढ़ के आना है, तो पढ़ के आना है, यहाँ पे भी क्वेश्चन आप सॉल्व, सॉल्व करने हैं। ओके, सो लेट्स स्टार्ट, शुरुआत करते हैं। सरप्राइज एलिमेंट आपको एंड में रिवील किया जाएगा, ठीक है। चलो let's start. Telegram channel history UGC net BYJU'S exam prep, यहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। सरप्राइज एलिमेंट भी आपको आखिरी में मिलेगा, जहाँ पे आपको पता चलेगा कि कौन आने वाला है आपके साथ पेपर वन के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करने के लिए। सो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन पूछा हुआ था, जिसमें एक ये होमवर्क क्वेश्चन था, तो इसमें था कि mercantilist, free trade, mercantile capitalism and finance imperialism, ये तीन सक्सेसिव स्टेजेस हैं। वाणिज्यवाद है, मुक्त व्यापार वाणिज्यवाद, पूंजीवाद है और वित्तीय साम्राज्यवाद है। ये तीन स्टेजेस हैं, तीन पड़ाव हैं। तो ये किसने ये थ्योरी दी हुई है? कार्ल मार्क्स की थ्योरी है। काफी स्टूडेंट्स ने सही आंसर दिया है। तो एम राजपूत हो गया, राहुल जयदेव हो गया, बहुत कंसिस्टेंटली आंसर करते हैं ये सारे लोग। शालिनी हो गया, देन सदाफ हो गया एंड अर्जुन हो गया। तो वही लोग हैं कंसिस्टेंटली एकदम आंसर करते हैं। देन एडम स्मिथ ने एक और किताब लिखी है वेल्थ, वेल्थ ऑफ नेशन, और वो मर्केंटलिज्म के ऊपर अटैक भी करते हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। पहला क्वेश्चन आपके सामने, रेडी हो जाइए, रेडी हो जाइए, कमर कस लीजिए। एंड कमर कसने का मतलब ये होता है कि आप कॉपी किताब निकाल लो, उसके शॉर्ट नोट्स लिखना शुरू कर दो, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। यहाँ पे आपको क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है गोल गुंबज को, रेड फोर्ट को, कुतुब मीनार को, बुलंद दरवाजा को, इन चारों चीजों को क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। जल्दी कीजिए, जल्दी करो क्रोनोलॉजिकली अरेंज। गोल गुंबज हो गया, रेड फोर्ट हो गया, देन कुतुब मीनार हो गया, बुलंद दरवाजा हो गया, क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है। यस, So correct answer is it is C. C is the correct answer. अरे ये कैसे हो गया भाई, सी है करेक्ट आंसर। ध्यान से देखो, कुतुब मीनार सबसे पहले हो गया आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, देन उसके बाद बुलंद दरवाजा हो गया अकबर, देन उसके बाद गोल गुंबज हो गया, देन आदिल शाह, आदिल शाह के रूलर ने बनवाया होता। बुलंद दरवाजा तो पहले बनवाया था भाई, यहाँ कहाँ से बुलंद दरवाजा आ गया? एक मिनट एक मिनट एक मिनट, बुलंद दरवाजा की डेट गलत लिखी हुई है, कुतुब मीनार की ऑलमोस्ट ठीक है, चलो ट्वेल्व, यहाँ भी गड़बड़ लग रहा है मुझे कुतुब मीनार की डेट में भी, ठीक है। देन गोल गुंबज बिल्कुल ठीक है, रेड फोर्ट बिल्कुल ठीक है। ओके चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो C is the correct answer here. Qutub Minar की डेट वी कैन से कि आ, कितना है कुतुब मीनार का आसपास, ट्वेल्व इलेवन के आसपास, मतलब यहाँ पे शुरू हुआ था ये बोल सकते हैं, ठीक है। सो सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Uh, which Khilji dynasty uh, ruler introduced the scientific method of measurement of land for the assessment of land revenue? तो किस खिलजी वंश के शासक ने भू राजस्व के आकलन के लिए भूमि के माप का वैज्ञानिक तरीका पेश किया था? तो जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, शिहाबुद्दीन उमर, खुसरो खान। आपको बताना है करेक्ट आंसर, जल्दी बताओ करेक्ट आंसर यहाँ पे आपको ये बताना है। कौन खिलजी डायनेस्टी है, किसने साइंटिफिक मेथड इंट्रोड्यूस किया था लैंड मेजरमेंट का, ये आपको बताना है। हाँ जी, किसने इंट्रोड्यूस किया था? So it was it was Alauddin Khilji, जिसको बोलते थे पर बीसवा मेथड, पर बीसवा मेथड, बीसवा जिसको बोला जाता था, हर बीसवें हिस्से पे आपका राजस्व इकट्ठा किया जाएगा। तो ये मेथड किसने इंट्रोड्यूस किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने इंट्रोड्यूस किया था। उसके बाद गियासुद्दीन तुगलक आते हैं, उन्होंने वापस क्रॉप शेयरिंग इंट्रोड्यूस कर दिया था, क्रॉप शेयरिंग वापस उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया था, ठीक है। तो पर बीसवा Alauddin Khilji, then crop sharing वापस आ गया था। थर्ड क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो यहाँ पे आपको डायनेस्टी दी हुई है, उसको मैच करना है आपको दूसरे कॉलम के साथ। तो गोलकोंडा, बिदार, बेरार दिया हुआ है, दूसरे कॉलम में बरीद शाह, इमाद शाह, कुतुब शाही डायनेस्टी दिया हुआ है। तो मैच करो जल्दी, मैच करो। गोलकोंडा, बिदार, बेरार, बरीद शाह, इमाद शाह, कुतुब शाह। हाँ जी, आता है ना, ये बहुत इजी पार्ट है, ये बहुत इजी पार्ट है। मेक श्योर कि आपको जो डेक्कन सल्तनत थी, जब वो डिसइंटीग्रेट हुई थी, पांच हिस्सों में बटी थी, उसके फाउंडर्स भी आपको पता होने चाहिए, एंड उन डायनेस्टी का क्या नाम होता था। ओके, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है आपका ये। तो गोलकोंडा सल्तनत को क्या बोलते थे? गोलकोंडा सल्तनत को इमाद शाही सल्तनत बोलते थे। देन आपका बिदार हो गया, बिदार को बरीद बोलते थे एंड बेरार को कुतुब शाही बोलते थे। तो करेक्ट आंसर आपका ये हो जाता है, ये वाला ये है और ये है। एक मिनट, वन का सी है, टू का ए है एंड थ्री का बी है।
गोलकोंडा कुतुब, सॉरी एक मिनट रुकिए। सो गोलकोंडा उसको कुतुब शाही बोलते थे, देन उसके बाद हम बिदार में बिदार बोल जाते तो उसको बरीद सल्तनत बोलते थे, एंड उसके बाद बेरार को इमाद शाही बोलते थे। तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाता है। देन इसके इसके जो फाउंडर्स है उसके बारे में बात कर लेते हैं। आपको पता है ना कि बहामनी सल्तनत और विजयनगर एम्पायर पहले एग्जिस्ट करते थे, पहले बहामनी और विजयनगर एम्पायर एग्जिस्ट करते थे, इनके बीच में बहुत लंबे टाइम तक कॉन्फ्लिक्ट चला था, उसी की वजह से ही विजयनगर एम्पायर का भी डिसइंटीग्रेशन हुआ था, बैटल ऑफ तलीकोटी हुआ था, लेकिन उससे पहले बहामनी सल्तनत टूट चुकी थी ऑलरेडी। बहामनी सल्तनत के टूटने का कारण था कि वहां पे जो अफकीज और डक्कनीज के बीच में लड़ाई चल रही थी, इस वजह से वो टूट गई थी। ठीक है, बिल्कुल सिंपल है, इस वजह से बहामनी सल्तनत टूटी, पांच हिस्सों के अंदर बटी थी, जिसके अंदर आया था अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा, बिदार, बेरार। तो ये पांच सल्तनत के अंदर बटी हुई थी। अहमदनगर की स्थापना किसने की? मलिक अहमद शाह बारी ने 1490 के अंदर। बीजापुर की स्थापना इस्माइल आदिल शाह ने 1490 के अंदर, गोलकोंडा 1512 के अंदर, बिदार चौदह सौ बानवे के अंदर, ओके, कसीम बरीद इससे जुड़े हुए थे, उससे सुल्तान कुली कुतुब मलिक जुड़े हुए थे। देन बेरार भी 1490 के अंदर, इसकी स्थापना अहमद शाही डायनेस्टी इसको बोला जाता है, फतेहुल फतेहुल इमादुल मलिक ने इसकी की थी। ओके, तो ये पांच सल्तनत थी जिसको डेक्कन सल्तनत के नाम से भी जानते हैं, Bijapur, Golconda, Berar, Bidar, Bidar. Okay, next question की तरफ चलते हैं। यहां पे आपको मैच करना है ट्रैवलर से किसके टाइम पीरियड पे आए हुए, तो Niccolo Conti, Ibn Battuta, Hiuen Tsang and Megasthenes. तो दो, आई थिंक दो तो एंशिएंट के हैं, दो मिडिवल के हैं। तो मैच करो किसके टाइम पीरियड पे कौन सा ट्रैवलर आया था, किसके टाइम पीरियड पे कौन सा ट्रैवलर आया था, आपको ये बताना। Niccolo Conti, Ibn Battuta, Hiuen Tsang and Megasthenes. So correct answer is it is B. B is the correct answer. बिल्कुल सिंपल है। इब्ने बतूता तो सबको पता ही है भाई कहाँ पे आया था, इब्ने बतूता मोहम्मद बिन तुगलक हो गया, लेकिन फिर भी क्रैक नहीं हो पाएगा आपका, दो जगह दिया हुआ है। निकोलो कुंटी पहुंच जाते हैं देवराया के टाइम पीरियड पे, देन ह्वेन सॉन्ग किसके टाइम पीरियड पे पहुंचते हैं, ये पहुंचते हैं हर्षवर्धन के एंड मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के। तो ये आपका आंसर है, ठीक है, सिंपल है, बी करेक्ट आंसर है। आ, पहले का सी हो गया, देन निकोलो कुंटी के बाद इब्ने बतूता ये एंड ये एंड ये, ये हो जाता है आपका करेक्ट आंसर। सिंपल बिल्कुल, ट्रैवलर्स वाले क्वेश्चन छोड़ने नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, औरंगजेब के ऊपर क्वेश्चन है। He took the title of Alamgir in 1516-59, he ended the celebration of Nowruz festival, he compiled Fatwa Alamgiri. तो तीन स्टेटमेंट पूछी हुई है उन्होंने। उन्होंने सोलह सौ उनसठ में आलमगिरी की उपाधि हासिल की थी, देन उन्होंने नवरोज महोत्सव के जश्न को समाप्त कर दिया था, उन्होंने फतवा आलमगिरी का संकलन किया। तीन स्टेटमेंट पूछे हुए हैं, जल्दी आंसर करो।
Correct answer is B, बिल्कुल ठीक है। आलमगीरी बोला, आलमगीर बोला जाता था, 1659 के अंदर टाइटल लिया था, दो बार कोरोनेशन हुआ था, याद रखना। औरंगजेब का दो बार कोरोनेशन हुआ था, पहली बार करने से मना कर दिया गया था, इस वजह से उनको दोबारा कराना पड़ा था कोरोनेशन, तो दो बार कोरोनेशन हुआ था औरंगजेब का। शिवाजी का भी दो बार कोरोनेशन हुआ था, औरंगजेब का भी दो बार, शिवाजी का भी दो बार। देन आलमगीर टाइटल उन्होंने लिया हुआ था, नारोस फेस्टिवल उन्होंने एंड कर दिया था, जरोखा दर्शन उन्होंने एंड कर दिया था, ये सब चीज़ें उन्होंने एंड की थी। देन फतवा आलमगीरी उन्हीं की बुक है, डाइजेस्ट है, मतलब ये है कि डाइजेस्ट है फतवा आलमगीरी, तो ये सब चीज़ें औरंगजेब से जुड़ी हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, सिक्स्थ क्वेश्चन। तो बैटल दिए हुए हैं, उनके साथ जो हुआ था उसके बारे में बताया हुआ है। Second battle of Tarain, battle of Pani Plassey, second battle of Panipat, battle of Talikota. इसमें आपको मैच करना है। Started Turkish rule in India, Mughal won the battle, decline of Vijayanagar Empire, laid foundation of British rule in India. Tarain का युद्ध, प्लासी का युद्ध, पानीपत की दूसरी लड़ाई, तलीकोटा की लड़ाई। भारत में तुर्की शासन की शुरुआत की, मुगलों ने युद्ध में जीत हासिल की, विजयनगर साम्राज्य का पतन, भारत में ब्रिटिश शासन की नींव रखी। करेक्ट आंसर इज सी, अब बिल्कुल ठीक है, सिंपल है। क्या है इस क्वेश्चन के अंदर? तराइन दिया हुआ, पहले तराइन के अंदर तो भाई गौरी को हार का सामना करना पड़ा था, दूसरे तराइन में वहां से टर्किश एम्पायर की शुरुआत हो गई थी, तो ये तो बिल्कुल इससे जुड़ा हुआ है। देन प्लासी, प्लासी से भाई अंग्रेजों की शुरुआत हो गई थी सत्रह सौ सत्तावन, यहाँ से अंग्रेजों की शुरुआत हुई थी। Then second battle of Panipat, उससे मुगलों की शुरुआत हुई थी, सॉरी उससे अकबर की शुरुआत हुई थी, ठीक है। तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत, उससे अकबर की शुरुआत हुई थी, Mughal won the battle. Talikota, उससे विजयनगर डिसइंटीग्रेट हो गया था, खत्म हो गया था। तो ये ऑर्डर है बस सिंपल, ठीक है। इसका ये, देन इसका ये, देन इसका ये, देन इसका ये। ओके, सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। For which of the following Sultan Mohammad Nizamuddin Auliya said Hunuz Dilli Durust? तो निम्नलिखित में से किस सुल्तान के लिए मोहम्मद निजामुद्दीन औलिया ने कहा है हुनुस दिल्ली दूरस्त? गियासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, नसीरुद्दीन महमूद, देन उसके बाद फिरोज शाह तुगलक। किसके लिए ये टर्म यूज की गई है? So correct answer is Ghiyasuddin Tughlaq. Actually पूरा कॉन्फ्लिक्ट क्या था कि तुगलकाबाद के अंदर ना उस टाइम पीरियड पे कंस्ट्रक्शन चल रहा था, तो इस वजह से आ, मतलब उस टाइम पे कंस्ट्रक्शन चल रहा था तुगलकाबाद के अंदर, क्योंकि गियासुद्दीन तुगलक की तुगलकाबाद बनवा रहा था।
एंड उसी टाइम पीरियड पे निज़ामुद्दीन औलिया के यहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन चल रहा था। ओके, निज़ामुद्दीन औलिया के यहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन चल रहा था। तो दिक्कत क्या हुई कि बहुत सारे वर्कर्स यहाँ पे जाने शुरू हो गए निज़ामुद्दीन औलिया के यहाँ पे। तो गियासुद्दीन तुगलक को पता चला कि भाई बहुत सारे वर्कर्स छोड़ छोड़ के, काम छोड़ छोड़ के गियासुद्दीन तुगलक के यहाँ पे जा रहे हैं, निज़ामुद्दीन के यहाँ पे जा रहे हैं। तो तब उन्होंने ऑर्डर किया कि मैं ऑर्डर क्या किया, ये कहा कि मैं आऊँगा तब उसको सबक सिखाऊंगा। आ, लेकिन निज़ामुद्दीन औलिया तक ये बात पहुँचती है तो ये बोलते हैं कि भाई हुनुस दिल्ली दूर है, दिल्ली अभी दूर है, वो पहुँचेगा ही नहीं, तो वो पहुँचा ही नहीं। ओके, तो ये स्टोरी थी पूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Makhdum ul Mulk and Sheikh Abdul Nabi are two great philosophers of which ruler court? तो मखदूम उल मुल्क और शेख अब्दुल नबी किस शासक के दरबार में दो महान दार्शनिक थे? औरंगजेब, अकबर, हुमायूं, शाहजहां। शेख अब्दुल नबी, मखदूम उल मुल्क, दो बहुत बड़े शासक थे। आ, शासक क्या मतलब एक्चुअली फिलोसफर से आप ये बोल सकते हो रिलीजियस माइंडेड लोग थे। तो करेक्ट आंसर इसका है बी। अकबर के टाइम पीरियड पे एग्जिस्ट करते थे, बहुत ज़्यादा कंजर्वेटिव थे, आ, इतने कंजर्वेटिव कि इवन अपने फादर तक को ये सामान ही सुनने देते थे, ठीक है, अब्दुल नबी। एंड बाद में जब अकबर थोड़ा इनसे परेशान हो गए तभी इसकी वजह से मज़हर आता है। मज़हर भी देखो इन्हीं का कारण है। मज़हर जो 1579 के अंदर आया था वो क्यों आया था? क्योंकि अकबर का इनसे ब्रेक हो गया था, ठीक है। इन दोनों लोगों ने काफ़ी परेशान कर दिया था अकबर को, तो मज़हर ही आउटकम होता है 1579 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो किसके बारे में बात हो रही है कि इन्होंने स्पाई सिस्टम को ऑर्गेनाइज किया? He claimed descent from the mythical Turkish hero Afrasiab. Then उसके बाद he established Diwan Arz, he introduced Nowruz festival. Okay, जल्दी बताओ। तो उन्होंने गुप्तचर प्रणाली को संयोजित किया, उन्होंने पौराणिक तुर्की नायक अफरासियाब को वंश से होने का दावा किया, उन्होंने दीवान अर्ज की स्थापना की, उन्होंने भारत में नारोज उत्सव की शुरुआत की। तो किसके बारे में ये बात हो रही है? किसके बारे में ये बात हो रही है? कौन से शासक के बारे में बात हो रही है? स्पाई सिस्टम को ऑर्गेनाइज कराना, अफरासियाब से अपने आप को ट्रेस कराना, ईरानियन हीरो, मतलब मेनली उनको ईरानियन हीरो बोला जाता है, ठीक है। देन उसके बाद दीवान अर्ज की स्थापना करना, नारोज फेस्टिवल की शुरुआत करना, तो कौन है ये? Correct answer is Balban. Okay, तो बलबन है ये। बलबन से रिलेटेड सारे इवेंट याद कर लो, बलबन से रिलेटेड सारे इवेंट याद कर लो। तो यहाँ पे देखो क्या है, बलबन, बलबन ही थे जिन्होंने तुर्कान चहलगानी को तोड़ा था। तो तुर्कान चहलगानी किसके टाइम पीरियड पे डिसइंटीग्रेट हुआ? बलबन के टाइम पीरियड पे। तुर्कान चहलगानी, ओके देन दीवान अरीज उन्होंने ही ऑर्गेनाइज किया था मिलिट्री डिपार्टमेंट को, ठीक है तो दीवान अरीज भी उनके साथ जुड़ा हुआ है। और क्या है बलबन से जुड़ी हुई चीज़ें हलाकू हलाकू को तो आप भूल ही नहीं सकते। हलाकू एक मंगोल मंगोल थे जिनके साथ बलबन की बहुत अच्छी रिलेशनशिप थे, लेकिन हलाकू की डेथ हो जाती है। तो बिल्कुल उसके उसके बाद जो मंगोल के साथ जो उनके रिलेशनशिप थे वो भी ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है देन और क्या चीज़ें हैं? और क्या चीज़ें हैं? पारसी, पर्शियन कस्टम्स को इंट्रोड्यूस करना अपनी कोर्ट के अंदर, जिसके अंदर सजदा एंड पाइबोस आ जाएगा। पर्शियन कस्टम्स जो कि अन इस्लामिक हुआ करते थे, वो भी बलबन ने इंट्रोड्यूस किए थे। ओके सजदा एंड पाइबोस कोर्ट इतनी अच्छी सजी हुई होती थी कि बाकी के जो लोग आएँगे एकदम ऑ के अंदर रह जाए। ओके तो कोर्ट कोर्ट ऐसी होनी चाहिए कि बाकी के लोग ऑ के अंदर रह जाए। जस्टिस के लिए जाने जाते थे। इवन अपने गवर्नर जो थे वधु के अंदर, उनको भी उन्होंने पनिश किया था क्योंकि उसने अपने स्लेव को मार दिया था तो उनको पनिश किया गया। ठीक है? और क्या चीज़ें हैं बलबन के साथ जुड़ी हुई? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर। मतलब बलबन तो सारे के सारे इवेंट्स जो है डॉट डॉट कर डॉट करके आपके सामने आ जाने चाहिए। Theory of kingship theory of kingship वसाया जो उसने अपने सन के लिए लिखा हुआ था। थ्योरी ऑफ़ किंगशिप हो गया, ठीक है? पूरी थ्योरी ऑफ़ किंगशिप रटी हुई होनी चाहिए आपकी बलबन की। वसाया जो उसने अपने बेटे के लिए लिखा हुआ था कि आपको कैसे रूल करना चाहिए, ठीक है? वसाया अपना बेटे के लिए उसने निर्देश जारी किए थे कि आपको ऐसे ऐसे रूल करना चाहिए। देन रेवेन्यू सिस्टम के अंदर उसने क्या ऑर्गेनाइज किया था? Fifth six seventh fifth six ये हो गया सिक्स ये हो गया सेवंथ देन एट्थ पॉइंट अपने बेटे रेवेन्यू के अंदर इक्तादारी के अंदर उसने क्या बदलाव किया था? ख्वाजा को अपॉइंट किया था कि मुझे इनकम इनकम पता होनी चाहिए पूरे एम्पायर की। तो ये भी बलबन ने किया था। बाकी चीज़ें बाकी चीज़ें जल्दी बताओ। ये आठ पॉइंट तो देखो मैंने आपको बता ही दिए। बाकी चीज़ें बताओ। बाकी क्या हुआ बलबन से जुड़ा हुआ? अरे अरे अरे, आठ पॉइंट बता दिए, इन्हीं में से एग्जामिनेशन के अंदर मिलेगा कुछ ना कुछ। इन्हीं में से ही मिलेगा गारंटेड अगर बलबन के ऊपर क्वेश्चन आता है, ये तो थ्योरी ऑफ़ किंगशिप हो गया, वसाया हो गया, ख्वाजा ने उसने अपॉइंट किया तो तुर्कान चलगानी हो गया, मंगोल के साथ कैसे रिलेशनशिप थी, पर्शियन कस्टम जो उसने इंट्रोड्यूस किए थे, जस्टिस के लिए कैसे जाना जाता था, कोर्ट उसकी कैसी थी, ओके, और क्या है, और क्या है, कुछ आ नहीं रहा है, मतलब सारे पॉइंट मैंने लिखे हुए हैं, आपने एक भी पॉइंट नहीं लिखा। बरीज को ठीक है, बरीज वाला पॉइंट भी ठीक है, बरीज को यूज करना, ओके, बरीज को यूज कर सकते हैं, आ, जो उसने गवर्नर को भी पनिश किया था, उसके साथ साथ एक बरीद को भी पनिश किया गया था क्योंकि बरीज ने इन्फॉर्मेशन नहीं दी थी। ठीक है, समझ में आ गया ना सब कुछ, हो गया आठ नौ पॉइंट जो भी बलबन से जुड़े हुए हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखो एक पॉइंट सबने मिस कर दिया जो उसकी थ्योरी ऑफ किंगशिप का ही पार्ट है, जो हाई बॉन्ड और लो बॉन्ड में जो डिफरेंस दिखाता है, हाई बॉन्ड और लो बॉन्ड में जो डिफरेंस होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट था बलबन के लिए, तो ये टेंथ पॉइंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो आ, चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं regarding Khilji dynasty. It was founded by Jalaluddin Khilji under the reign of Alauddin Khilji. The system of Dag and Chehra was enforced. Khilji was granted pattern of, uh, our great pattern of learning and fine arts. Khazain Khazain Futuh is a detailed description of the military expedition of Jalaluddin Khilji. तो आपको ये बताना है कौन सा इसमें सही है, कौन सा सही है। ओके, यस, हाँ बिल्कुल, कोर्ट के पास बरीज नहीं आएँगे, तो ऐसे ही आपको याद करने होते हैं। और क्या आएगा, बस यही आएगा बलबन से क्वेश्चन। ऐसे ही मैं आपको अलाउद्दीन खिलजी भी रिवाइज करा सकता हूँ पूरा का पूरा, ठीक है, सेम वे में जैसे हमने बलबन किया ऐसे अलाउद्दीन खिलजी भी हो सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे? Correct is, correct is B. तीनों स्टेटमेंट ठीक है, लेकिन चौथा गलत है। खजाइन अल फुतू मिलिट्री एक्सपेडिशन अलाउद्दीन के, अलाउद्दीन के बारे में इंफॉर्मेशन दी हुई थी, ना कि जलालुद्दीन खिलजी के। ओके, तो अलाउद्दीन खिलजी के मार्केट रिफॉर्म्स हो गया, मंगोल्स कैंपेन हो गया अलाउद्दीन खिलजी के, ठीक है, आ, ये सारी चीजें ही आएँगी। दाग एंड चेहरा भी अलाउद्दीन का था, देन इक्ता के अंदर उन्होंने क्या चेंजेस किए, तो ये सारी चीजें अलाउद्दीन खिलजी से जुड़ी हुई हैं, ठीक है। समझ में आ गया ना अलाउद्दीन खिलजी, मतलब याद रखना। देखो अलाउद्दीन खिलजी में क्या क्या याद करना है, मार्केट रिफॉर्म्स, मार्केट रिफॉर्म्स को रट डालो, तीन मार्केट हुआ करती थी, बहुत सारे सोर्सेज चार भी बोलते हैं, तो अगर चार आ जाए तो उसको गलत मत मार्क करना। टैक्सेशन सिस्टम हाफ था पर बीसवा, ओके, टैक्सेशन सिस्टम हाफ था पर बीसवा। मंगोल्स के कैंपेन, कितने बड़े बड़े कैंपेन लड़े थे, सबसे बड़ा तागी का कैंपेन, ठीक है, जो चित्ता बिल्कुल आ गया दिल्ली, दिल्ली तक आ गया था, क्योंकि मंगोल्स, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी उस टाइम दिल्ली से बाहर थे, इस वजह से हुआ। सोशल रिफॉर्म्स अलाउद्दीन खिलजी के बहुत बढ़िया पॉइंट, देखो अभी आप बता रहे हो ना ठीक से, अभी आपका दिमाग चल रहा है, बहुत बढ़िया प्रियंका। सोशल रिफॉर्म्स अलाउद्दीन खिलजी के, जिसके अंदर उसने अपनी नोबिलिटी को कंट्रोल करने की कोशिश की थी, एंड, uh, ये कहा था कि आप मेरी परमिशन के बिना कोई मैरिज नहीं कर सकता है, ठीक है। एंड जो, जो वाइन ड्रिंकिंग को भी कंट्रोल किया गया था, बिल्कुल कंप्लीटली प्रोहिबिट कर दिया गया था, काजी मुगीजुद्दीन के साथ जो उसकी बात चल रही थी, ओके। तो ये सारी चीज़ें सोशल रिफॉर्म्स के अंदर आ जाएगा, ये सारी चीज़ें सोशल रिफॉर्म्स में आ जाएगी, ओके। और क्या है, बस यही तो है। देन जो कैंपेन्स उसने लड़े थे गुजरात के साथ, फिफ्थ पॉइंट गुजरात, राजस्थान की तरफ जब वो गए थे, देन, uh, नीचे की तरफ भी गए थे, मलिक नायक ने कैंपेन लीड किए थे, तो ये सारी चीजें आप फिफ्थ पॉइंट के अंदर कवर कर दो, कवर कर दोगे। तो बस ये पांच चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं। आगे देखो मार्केट रिफॉर्म्स के ऊपर क्वेश्चन आगे ना, देखो मार्केट रिफॉर्म्स के ऊपर आप कर दो। He established four separate markets in Delhi. Each market was under the control of an officer called Shana Mandi. Black marketing was stopped. Diwan Musht Kharaj was created to control the market.
यस, अभी देखो आपने सबने बताया एक्स्ट्रा पॉइंट, हाँ बिल्कुल ठीक है, नॉट फास्टिंग वाला, प्रेयर वाला, सैलरी कैश के अंदर, दीवान मुस्तखराज, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अभी लोगों ने बताने शुरू कर दिया है। सो करेक्ट आंसर डी, चारों सही है, कोई दिक्कत नहीं है, चारों के चारों स्टेटमेंट ठीक है। तीन बोले चार बोले कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जगह तीन दी हुई है, सतीश चंद्रा तीन बोलते हैं, लेकिन और जगह देखोगे वहां पे चार भी दी हुई है, कोई दिक्कत नहीं है। एक, एक मिसलिनियस मिसलिनियस जो मार्केट थी उसको भी कंसिडर किया जाता है। देन सेकंड, सोनाई मंडा मार्केट उसी के अंदर हुआ करती थी, ठीक है। ब्लैक मार्केटिंग कंप्लीटली बंद कर दी थी, आ, कुछ नहीं है, इंटरमीडिएट्स वगैरह जो कोई और होंगे सबको हटा दिया गया था। मुस्त खराज अरियर्स वाला जो डिपार्टमेंट था आ, वो, वो क्रिएट किया गया था, ठीक है। तो हो गया आपका करेक्ट आंसर। हाँ, दीवान मुस्त खराज मार्केट को कंट्रोल करने के लिए क्रिएट किया गया था, तो आपका हो गया पूरा का पूरा correct answer. Next question, incorrectly matched, तो आपको ये बताना है इनकरेक्टली मैच्ड कौन सा गलत है। तो Khalsa land, Khalsa land under direct control of Sultan, Inam land, इतनी बार क्यों लैंड लिखा हुआ है भाई, Inam land granted for religious purpose, Iqta land assigned to officials for their services, none of the above. तो कौन सा इनकरेक्टली मैच्ड है? खालिसा भूमि, uh, अच्छा यहाँ पे डैश है, यहाँ पे डैश है, <laughs> ठीक है। Khalsa land, land under control of Sultan, Inam land, land granted for religious purpose, Iqta land, land assigned to officials for their service. तो उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी बताओ, आपको ये बताना कौन सा गलत है, कौन सा गलत है ये बताना है, कौन सा गलत है। तो गलत है चौथा ही गलत है, क्योंकि सारे के सारे ठीक हैं, तो गलत कौन सा हुआ, ये हुआ, ठीक है। सारे स्टेटमेंट ठीक है। खालिसा लैंड सुल्तान के अंदर होता था, इनाम लैंड धार्मिक लोगों को दिया जाता था, इक्ता लैंड जो ऑफिशियल्स होते थे, ठीक है, जो उनके एडमिनिस्ट्रेशन के पार्ट हुआ करते थे उनको दिया था। Thirteenth question, the focal point in the Maratha political system was the institution of hereditary Peshwa. Okay, then Baji Rao changed the character of the Maratha movement from struggle of, uh, struggle for national survival to empire building. तो मराठा राजनीतिक प्रणाली के मुख्य बिंदु उनकी वंशानुगत पेशवाओं की संस्था थी। बाजीराव ने मराठा आंदोलन के स्वरूप को राष्ट्रीय अस्तित्व के स्थान पर साम्राज्य निर्माण में बदल दिया। जल्दी बताओ, करेक्ट आंसर बताओ। हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आना इस बार बाजीराव के ऊपर या पेशवास के ऊपर, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन है।
Correct answer is A, बिल्कुल ठीक है, दोनों के दोनों ठीक हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। एक मिनट, क्या दिक्कत है इसके अंदर, इतने सारे लोगों ने बी क्यों दिया हुआ है? A is the correct answer, A is the correct answer. Focal point जो मेन थे वो पेशवा हुआ करते थे और जो बिल्कुल हेरिडिटरी बन गए थे, और बाजीराव ने आ, उसको देखो फोकल पॉइंट के बारे में बात की हुई है, मेन चीज क्या है, फोकल पॉइंट, फोकल पॉइंट पेशवाज हुआ करते थे, और फोकल पॉइंट को आगे देखो बढ़ा दिया उन्होंने कि कैसे बाजीराव ने बिल्कुल मराठा मूवमेंट को चेंज कर दिया और पूरे हिंदुस्तान तक वो लेके चले गए। ठीक है, तो फोकल पॉइंट की बात की जा रही है, पेशवाज के बारे में बात की जा रही है, सेकंड पॉइंट में भी पेशवाज के बारे में बात की जा रही है, तो A is the correct answer. दोनों ठीक है और आर करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है उसको। ठीक है, समझ में आ गया ना, समझ में आ गया ना, तो A is the correct answer, A is the correct answer. Okay, next question, red sandstone is used for building, it is located inside Qutub complex, it is the first monument that reveals true arches and domes, it is situated in Ajmer. तो अलाई दरवाजे के बारे में आपके सामने चार कथन दिए हुए हैं। लाल बलुआ पत्थर का उपयोग भवन निर्माण के लिए किया गया था, यह कुतुब कॉम्प्लेक्स के अंदर स्थित है, यह पहला स्मारक है जो वास्तविक वृत्तखंड और गुंबदों को दर्शाता है। देन चौथा, चौथा देखो, देखो चौथा देखो, यह अजमेर में स्थित है, जल्दी बताओ। फोकल पॉइंट मराठास थे, प्लीज उसको चेक कर लो। ओके, फोकल पॉइंट मराठास के बारे में बात की जा रही है, तो वो मराठास ही, आगे भी पेशवास के बारे में बात की जा रही है, इस वजह से ए करेक्ट आंसर होगा, ए करेक्ट आंसर है। अच्छा पहले मैंने बी करा दिया, माफ कर दो भाई, अभी ए करेक्ट आंसर है। ठीक है, ए करेक्ट आंसर है, कितनी बार बोलूं, क्वेश्चन को दोबारा समझाऊं। मराठा फोकल पॉइंट, मराठा के पूरे के पूरे एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर पेशवास फोकल पॉइंट थे, और पेशवाज ने ही पूरा का पूरा कैरेक्टर को चेंज कर दिया था मराठा मूवमेंट को, वो ही पूरे हिंदुस्तान तक लेके आए थे। तो एक ही चीज के बारे में बात की जा रही है, ठीक है, और आर उसको करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है। समझ गए, अभी समझ में आ गया, ठीक है, अभी समझ में आ गया। A is the correct answer. आप समझा करो असर्शन रीजन वाले क्वेश्चन को। करेक्ट आंसर क्या होगा? वन टू, अरे क्वेश्चन ही गड़बड़ आ गया पूरा, एक मिनट रुको। Which of the following statement are correct? तो करेक्ट कौन कौन से हैं? रेड स्टोन, रेड सैंडस्टोन के अंदर थी, कुतुब कॉम्प्लेक्स के अंदर है, uh, पहला मॉन्यूमेंट है जो ट्रू आर्च और ट्रू डोम के बारे में भी बताता है, ये तीन ठीक है, चौथा गलत है। तो आई थिंक वन टू थ्री होगा इसका, वन टू थ्री, तो ये इसका आंसर है जो कि ऑप्शन के अंदर नहीं दिया है। तो ऑप्शन के अंदर नहीं दिया है इस वजह से one two three is the correct answer, ठीक है। तो वन टू थ्री है, ध्यान से देख लो एक बार। आ, पूरा पूरा मैं अलाई दरवाज़ा आपको समझा देता हूँ। कुतुब कॉम्प्लेक्स के अंदर सिचुएटेड है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है ये। ओके, देन इसको बोलते हैं कि सदर्न गेटवे है कुवैतुल इस्लाम मॉस्क का। यहीं पे कुवैतुल इस्लाम मॉस्क का उसका सदर्न गेटवे है ये। अलाउद्दीन खिलजी ने बनवाया था तेरह सौ ग्यारह के अंदर। पहला मॉन्यूमेंट है जिसके अंदर हम ट्रू आर्च और ट्रू डोम देखते हैं, जिसको कंप्लीटली इस्लामिक भी बोला जाता है, ठीक है। पहला मॉन्यूमेंट है जिसके अंदर ट्रू आर्च और ट्रू डोम, यानी कि बलबन वाला अभी सर्वाइव नहीं किया, इस वजह नहीं, इस वजह से गलत है, इस वजह से ये हो जाता है। अरे अजमेर के अंदर नहीं है बाबा, इतने सारे आकाशगिरी डी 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 लगा रहे हैं, अजमेर के अंदर नहीं है, दिल्ली के अंदर है, तो इस वजह से गलत होगा। ये देखो अजमेर लिखा हुआ है, ये वाला चौथा वाला पार्ट इस वजह से गलत है। वन टू थ्री है इसका बस करेक्ट आंसर। समझ में आ गया ना? अलाई दरवाजा समझ में आ गया, पूरा रेड सैंडस्टोन के अंदर है, सदर्न गेटवे है कुवैतुल इस्लाम मॉस्क का, ट्रू आर्च ट्रू डोम इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। और ये जो आर्च भी है ये हॉर्स शू टाइप है बिल्कुल। ओके, देन और क्या है इसके अंदर, और क्या है, और क्या है, और क्या है, व्हाइट मार्बल्स भी यूज किए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हो पिक्चर में भी दिख रहा होगा। ट्रू आर्च ट्रू डोम तेरह सौ ग्यारह, ओके, अलाई दरवाजा, समझ आ गया, बिल्कुल सिंपल है। ट्रू आर्च ट्रू डोम समझ लो भाई, अगर बलबन आ जाए, अगर बलबन दे दे वो ट्रू आर्च ट्रू डोम, लेकिन बलबन वाला भी सरवाइव नहीं करता है, वो खत्म हो चुका है, सरवाइव नहीं कर रहा है। सरवाइविंग केवल आज, आज अगर देखें तो केवल अलाई दरवाजा है, ठीक है, समझ में आ गया ना। तो अगर ऑप्शन के अंदर बलबन आ जाए तो बलबन मार्क कर देना, अगर अलाउद्दीन आ जाए तो अलाउद्दीन मार्क कर देना। अगर अलाउद्दीन बोले कि अलाउद्दीन से ट्रू आर्च और ट्रू डोम है तो वो भी ठीक है, लेकिन लैंग्वेज पे डिपेंड रहना पड़ेगा कि भाई कैसी लैंग्वेज पूछी जा रही है। यहाँ पे बोल रहा है कि पहला मॉन्यूमेंट है जो ट्रू आर्च और ट्रू डोम दिखाता है, ठीक है, क्या दिक्कत है, अलाई दरवाजा ही है। जब बलबन वाला अभी सर्वाइव ही नहीं कर रहा तो अलाई दरवाजा भी कंसिडर किया जाता है। Okay, next question, tomb of Tomb of Itimad-ud-Daulah, father of Noor Jahan, was the first work during the Mughal period made complementary of white marble. Jahangir focused more on painting and other art form. He established Janjir Adal at Agra Fort. तो कौन सा करेक्ट है, कौन सा करेक्ट है? पर कई क्वेश्चन में ट्रू आर्च बलबन रहता है, मतलब इतनी देर से मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको, आपको समझ में ही नहीं आया। मैं आपको ये बोल रहा हूं कि अगर बलबन आ जाए तो वो भी ठीक है, आपको लैंग्वेज देखनी है ना क्वेश्चन की, क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या है। बलबन इससे ज्यादा भाई मैं नहीं समझा सकता, सेशन को पीछे जाके देख लो।
करेक्ट आंसर है सी। तीनों के तीनों स्टेटमेंट ठीक है। इत्माउद्दौला फादर ऑफ नूर जहां, पेट्रा दौरा भी इसी के अंदर यूज था, पहला है जिसके अंदर मार्बल यूज किया गया था, कोई दिक्कत नहीं है। जहांगीर फोकस्ड, जहांगीर फोकस करते थे पेंटिंग की तरफ, एंड जंजीर अदल भी आगरा फोर्ट के अंदर है, ठीक है, सिंपल है ना, समझ में आ गया। पेट्रा दौरा भी यहीं पे यूज किया गया था, 1623 के अंदर इत्माउद्दौला का टॉम बनवाया गया था। 1623। सिक्सटीन क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 1813, 1834 में one of the, one of the following remarked on the famine that the bones of the cotton weavers are bleaching the plain of India. 1834 में निम्नलिखित में से अकाल के बारे में है किसने कहा कि जुलाहों की हड्डियों भारत के मैदान को श्वेत कर रही है? जल्दी बताओ किसने रिमार्क किया है। समझ आया? तो यहां पे किसके बारे में बात हो रही है? बेंटिक के बारे में बात हो रही है। William Bentinck is the correct answer, C is the correct answer. तो यही बोलते हैं ये। 17 की तरफ चलते हैं। खैरुल मजलिस, काफी लोगों को सुबह प्रॉब्लम हो गई थी भाई, कुछ और हमने एक सूफी मलफजूत पूछा हुआ था, तो अब दूसरे सूफी मलफजूत के बारे में पहुंचते हैं जिसको अमीर हसन शिज्जी ने लिखा हुआ है। ओके, तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के लिए लिखा है, नसीरुद्दीन महमूद के लिए लिखा हुआ है, चिराग, अ, नसीरुद्दीन महमूद हो गए, मोहम्मद गेसुदराज हो गए, बाबा हयात कलंदर। ओके, अगर, अगर ट्रू आर्च ट्रू डोम पे अभी तक आपका डिबेट ही नहीं खत्म हो रहा है यार, ऐसा क्या डिबेट हो गया ट्रू आर्च ट्रू डोम पे अभी तक चले जा रहा है। अरे एग्जामिनर की लैंग्वेज पढ़ लेना, कैसे एग्जामिनर पूछ रहा है। अगर एग्जामिनर, अ, पूछता है कि first true arch and true dome आपको कहाँ देखने को मिलता है, और उसने बलबन नहीं मेंशन किया हुआ, अलाउद्दीन मेंशन किया हुआ, तो अलाउद्दीन मार्क करना है, ठीक है। अगर उसने दोनों मेंशन कर दिए तो आपको बलबन मार्क करना है। सिंपल है ना, आपको लैंग्वेज समझनी है। अगर उसने स्टेटमेंट के अंदर दे दिया कि true arch true dome Alauddin Khilji से था तो वो भी ठीक है। अगर उसने स्टेटमेंट के अंदर दे दिया true arch true dome Balban है तो वो भी ठीक है। अगर उसने दे दिया कि सर्वाइविंग आज के टाइम पे कौन है, वो अलाउद्दीन खिलजी है, ठीक है। अगर उसने दे दिया कि, अ, ऐसे बता दो कि जो कभी स-, मतलब अभी है ही नहीं, सर्वाइव भी नहीं कर रहा है, तब वो बलबन है। लैंग्वेज समझो क्वेश्चन की। सो इट इज चिरागे दिल्ली, नसीरुद्दीन चिरागे दिल्ली, अमीर हसन सिज्जी के द्वारा ये किताब लिखी गई है, खैरुल मजलिस। 18 की तरफ चलते हैं। सो बहमनी सल्तनत, it was, uh, Mahmud Shah two, uh, Muhammad Shah two conquered the kingdom of Warangal. Uh, Muhammad Shah changed his capital from Gulbarga to Bidar. ध्यान से देखो, वह यह मोहम्मद शाह द्वितीय जिसने वरंगल राज्य पर विजय प्राप्त की थी। अहमद शाह ने अपनी राजधानी गुलबर्गा में बिदार, अ, गुलबर्गा से बिदार स्थानांतरित कर दी।
Correct answer is, correct answer is it is B, क्योंकि अहमद शाह नहीं थे जिन्होंने, अ, अहमद शाह, ये मोहम्मद शाह नहीं थे जिन्होंने कॉन्कर किया था, अहमद शाह ही थे जिन्होंने कॉन्कर किया हुआ था, ठीक है। अहमद शाह के बारे में नॉलेज ले लो, अ, फिरोज शाह के बारे में बाद ही आए थे और इन्होंने ही कॉन्कर किया हुआ था वरंगल को, और इन्होंने राजधानी को स्थानांतरित किया था गुल-, गुलबर्गा से बिदार, ठीक है। 1435 के अंदर इनकी मृत्यु जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो मेहराब दिया हुआ है, मिनबार दिया हुआ है, खुतबा दिया हुआ है, किबला दिया हुआ है। चार टर्म्स दिए हुए हैं, चार मीनिंग दिए हुए हैं, आपको मैच करना है। चार टर्म्स है, चार मीनिंग्स है, मेहराब, मिबार, खुतबा, किबला। Okay, correct answer is C. तो यहाँ पे देखो खुतबे से ही हो जाएगा आपका। खुतबा क्या होता था? सरमन, ये तो सबको पता है। सी चार दो जगह दिया हुआ है, लेकिन आपको दूसरी भी चीजें पता होनी चाहिए। मेहराब को तो आर्च बोलते थे, ए का तीन हो गया, यहाँ से क्रैक हो जाएगा, हो गया। अच्छा नहीं हुआ अभी भी, सी का चार, सी का चार हो गया, हो गया, हो गया, ठीक है, हो गया, तो हो गया आपका क्रैक। मेहराब आर्च होता था, मिनबार और किबला, किबला, अ, अभी मैं आपको बता देता हूँ, देखो क्या क्या चीजें होती थी। अ, ये हो गया आपका मेहराब, तो ये हो गया आर्च, ठीक है। देन उसके बाद मिनबार क्या होता था? अ, मिनबार आपका हो गया स्टेप्ड पल्पिट, अ, यहाँ पे इमाम जाते थे, ये आपका स्टेप्ड पल्पिट, इसको मिन-, मिनबार बोलते थे। और आपका, अ, किबला क्या हो गया? Direction towards Kaaba for prayer, direction towards Kaaba for prayer, Kaaba प्रार्थना करने के लिए काबा की ओर की जो दिशा उसको किबला बोलते हैं। हो गया चार की चार चीजें, आई होप सबके समझ में आ गई होंगी क्या क्या होता था। ट्वेंटिएथ, अ, जलालुद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी, गियासुद्दीन, फिरोज शाह तुगलक और उनके टाइम पीरियड पे जो चीजें हुई थी, यानी कि conquest of Bengal, establishment of department of public works, execution of Siddi Maula, conquest of Malwa and Gujarat. तो जल्दी बताओ कौन कौन सा मेजर किसके टाइम पीरियड पे हुआ था? जलालुद्दीन, अलाउद्दीन, अ, गियासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। हाँ जी, लाइक कर दो सेशन को, ठीक है, शेयर भी कर दो। इम्पैक्ट पेपर वन फैकल्टी आने वाले हैं, बस पाँच क्वेश्चन और। So correct answer, correct answer it is B, B is the correct answer. समझ लो इसको। देखो जलालुद्दीन खिलजी के टाइम पीरियड में एग्जीक्यूशन हुआ था सिद्दी मौला का, ओके, इसी से ही हो जाएगा आपका एग्जीक्यूशन सिद्दी मौला का हो गया। देन उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी पहुँचते हैं मालवा और Gujarat, Ghiyasuddin Tughlaq conquest of Bengal and public department Firoz Shah Tughlaq. Twenty first, twenty first की तरफ चलते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट देख लो। Uh, consider the following statement. The Turkish Sultan of Delhi used the currency made up of gold, silver and copper called Jittal. ये क्या बोल रहा है कि गोल्ड, सिल्वर और कॉपर से जो करेंसी थी उसको जित्तल बोलते थे। Sher Shah Suri succeeded silver coin of issued silver coin of 178 grams. तो शेर शाह ने एक सिक्का जारी किया था जो 178 ग्राम का होता था, उसको रुपया बोलते थे। ओके, जल्दी बताओ करेक्ट क्या है।
Correct answer is, correct answer it is B, it is B. तो ये देखो, कॉपर जित्तल एंड सिल्वर टका। तो कॉपर जित्तल, कॉपर ही खाली जित्तल होता था और कोई जित्तल नहीं होता था, एंड सिल्वर टका होता था। तो गोल्ड सिल्वर सबको जित्तल नहीं बोलते थे। और दूसरा बिल्कुल ठीक है, 178 ग्राम एक रुपया, उसको मोहर बोला जाता था, ठीक है, रुपया बोलते थे उसको, सिल्वर वाले को, गोल्ड वाले को मोहर बोलते थे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। सो किताब हिंद दिया हुआ है, रैला दिया हुआ है, हुमायूं नामा दिया हुआ है, बादशाह नामा दिया हुआ है। तो इसके, इसके इसको आपको बताना है किन किन से जुड़े हुई है। ओके, किताबुल हिंद हो गया, रहला हो गया, हुमायूं नामा हो गया और बादशाह नामा हो गया। जल्दी बताओ। Kitabul Hind, Rihla, Humayun Nama, Badshahnama, Ibn Battuta, Al Biruni, Lahori, Gulbadan Bano Begum. So correct answer is D. इसमें क्या है, कुछ नहीं है, बहुत इजी क्वेश्चन है। D is the correct answer. So Kitabul Hind किसकी है? किताबुल हिंद अलबरूनी की है, जिसमें इंडिया को इंसुलर बोलते हैं। देन उसके बाद रहला तो इब्ने बतूता की हो गई, सबसे सिंपल तो यही है। कहाँ है इब्ने बतूता? ये रहा इब्ने बतूता, ठीक है। देन उसके बाद हुमायूं नामा गुलबदन बानो बेगम एंड बादशाह नामा लाहौरी, शाहजहाँ के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। आ, ये सारे किताबों के प्लीज स्क्रीनशॉट ले लो। अकबरनामा अबुल फजल, किताबुल हिंद अलबरूनी, पद्मावत मलिक मोहम्मद जैसी, तुगलकनामा खुसरो, तारीख अलाई खुसरो, नू सिफर खुसरो, अशिका खुसरो, सफरनामा इब्ने बतूता, तुजुक जहांगीरी जहांगीर, हुमायूं नामा गुलबदन बानो बेगम, तुजुक बाबूरी बाबर, बादशाहनामा लाहौरी, शाहनामा फिरदौसी एंड पृथ्वीराज रासो चांद बरदाई। 23rd, Amatya was the chief of armed force. Sair Naubat was the finance minister. They were master in guerrilla and war tactics. Balaji Vishwanath helped the Sayyid brothers to overthrow Farrukh Siyar. Baji Rao defeated Nizamul Mulk of Hyderabad twice. हाँ जी, जल्दी बताओ करेक्ट आंसर क्या है, जल्दी बताइए। करेक्ट आंसर इसका क्या है? मराठा एम्पायर के ऊपर पाँच स्टेटमेंट दिए हुए हैं। करेक्ट आंसर है सी। शुरू के दो बिल्कुल गलत है क्योंकि Amatya chief of arm force नहीं थे, अमत्या फाइनेंस मिनिस्टर थे, तो पहला वाला स्टेटमेंट आपको गलत हो गया। देन सहरे नौबत भी गलत हो गया, सहरे नौबत आर्म फोर्स से जुड़े हुए थे, तो दोनों को रिवर्स कर दिया गया था। अगर वो दो स्टेटमेंट आप क्रैक कर दो आपका आंसर आ गया, ठीक है। अष्टप्रधान आप पढ़ लो, पेशवा सबसे टॉप पे थे। देन फिर सचिव, रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस, दबीर फॉरेन मिनिस्टर, मंत्री, होम मिनिस्टर हो गए, न्यायाधीश जस्टिस डिपार्टमेंट के। रामानुज, रामानंद, नामदेव एंड तुलसीदास क्रोनोलॉजिकली अरेंज करने हैं। Okay, so second last question की तरफ चलते हैं। रामानुज, रामानंद, नामदेव, तुलसीदास, इनको क्रोनोलॉजिकली अरेंज करना है।
Second last question, so, uh, impact faculty का इंतजार आपको खत्म होने वाला है, गेस करके आपको बताना है, ठीक है, कौन आने वाला है अभी, ठीक है। तो दो क्वेश्चन आपके पास बचे हुए हैं, गेस कर लो कौन आएगा। ए ये आएगी क्योंकि हमारे यहाँ पे फीमेल फैकल्टी भी है पेपर वन की, ठीक है, तो कोई भी आ सकता है। रामानुज, रामानंद, नामदेव, तुलसीदास, ये ऑर्डर है। सबसे पहले रामानुज, फिर रामानंद, नामदेव एंड तुलसीदास, तो ये ऑर्डर है। लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले एक बार बता दो मुझे भाई, इंपैक्ट फैकल्टी कौन आने वाला है, जल्दी बताओ, जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के बताओ इंपैक्ट फैकल्टी कौन आने वाला है। क्या आपका गेस ठीक होने वाला है? हाँ, लास्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, फिर एक इंपैक्ट फैकल्टी की एंट्री होने वाली है, जैसे आईपीएल के अंदर जो एक इंपैक्ट प्लेयर होते हैं जो मैच बदल देते हैं बिल्कुल, ठीक है, ऐसे ही आज, अ, एक इंपैक्ट फैकल्टी आएँगे जो बिल्कुल मैच बदल देंगे एंड साथ में, अ, बिल्कुल आप, आपके पेपर वन एंड पेपर टू की तैयारी शुरू हो जाएगी। So last question of today's session, Firoz Shah Tughlaq was the first sultan to impose irrigation tax. Diwan Khairat was the office created to take care religious tourists and travelers. तो फिरोज शाह तुगलक सिंचाई कर लगाने वाला पहला सुल्तान था। दीवान खैरात धार्मिक पर्यटकों और यात्रियों की देखभाल के लिए बनाया गया था। ओके, जल्दी बताओ। हाँ जी, जल्दी बताओ। Correct answer is it is A. So last question end करते हैं ए से। ये सही है बिल्कुल, इरिगेशन टैक्स वाला। दीवान खैरात रिलीजियस टूरिस्ट के लिए नहीं था, गरीब लोगों के लिए था दीवान खैरात, रिलीजियस के लिए, टूरिस्ट के लिए था, ट्रैवलर्स के लिए नहीं था। अरे सी क्यों लगा रहे हो इतने सारे लोग? A is the correct. Okay, so that's it guys, 25 question हमारे कवर हो गए और यहां से हम शुरू करते हैं आपके इंपैक्ट फैकल्टी की entry. Okay, so impact faculty की एंट्री होने वाली है यहां से। हाँ जी, तो, आ, रेडी हो, रेडी हो हर चीज के लिए, मतलब गेस करने के लिए रेडी हो कौन आने वाला है आपके यहाँ पे? ठीक है, आ, Toshiba ma'am, Nishant sir, Gulshan ma'am, कौन आने वाला है आज? जल्दी गेस करो। अरे इतना टाइम नहीं है, इतने सारे लोग बैठे हो, सेशन को लाइक करो और जल्दी गेस करो कौन आ रहा है आज, जल्दी बताओ। हाँ जी, गेस करो जल्दी, मतलब कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए पूरा का पूरा कि गेस कर रहे हो एंड कौन आने वाला है। रेडी? All ready?
सो, मैं वेलकम करता हूँ आज के इम्पैक्ट फैकल्टी का। सो, आपका गेस बिल्कुल ठीक है, निशांत सर आ चुके हैं।
नमस्कार सभी को, आपका बहुत बहुत स्वागत। और यहाँ पर, जी हाँ, तो यहाँ पर मैं आया हूँ कुछ कुछ बेहतरीन सा लेकर, कुछ शानदार सा लेकर। आज मैं यहाँ पर एक छोटी सी गेस्ट अपीयरेंस करने आया था और मेरा जो यहाँ पर मकसद था वो ये था कि मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट सवाल बता सकूं। काफी ना बच्चे मुझसे पूछते हैं मेरे सेशन में। Thank you so very much मेरा नाम बिल्कुल सही गेस करने के लिए। आपको मेरी तरफ से एक एक टॉफी,
हाँ जी, टॉफी मिलेगी जल्दी, वर्चुअल टॉफी सबको।
वर्चुअल टॉफी मिलेगी। और अगर आपका एग्जाम क्लियर होगा तो हम यहाँ पे बुला के आपको टॉफियां और चॉकलेट्स देंगे फॉर श्योर। सो जी हाँ, तो यहाँ पर ना मैं आया हूं तो मैंने कुछ सोचा था आपके लिए कि मैं इंपैक्ट फैकल्टी बनकर जा रहा हूं तो कुछ इंपैक्ट डालना है मुझे आपकी आपकी प्रिपरेशन में। सो, मैं यहां पर ना आपको कुछ ऐसे टॉपिक्स बताने आया हूं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए, राइट। तो आपने, जी हाँ, तो आपने इस तरीके से चीजों को समझना है और करना है ताकि आपको एग्जाम को क्रैक करने में बहुत ज्यादा आसानी हो, राइट। हाँ, चाय भी पिलाएंगे, चाय भी पिलाएंगे, चॉकलेट भी पिलाएंगे, खिलाएंगे, टॉफी भी खिलाएंगे। सो डोंट वरी, बस ध्यान से। हाँ, मैगी, मैगी भी खिलाएंगे, मैं खुद बनाऊंगा आपके लिए मैगी। बस शर्त यह है कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाना चाहिए, है ना। ओके ओके, चलिए, आपकी आवाज़ सुन के पता चला। चलो आ जाओ, बस हो गया। चलो, तो यार यहाँ पर ना कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, कुछ इंपैक्टफुल टॉपिक्स हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आपको बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। जैसे कि अगर मैं सबसे पहले बात करता हूँ मैथ्स की, अगर मैं सबसे पहले बात करता हूँ मैथ्स की, हाँ, तो अगर मैं बात करता हूँ मैथ्स की, तो मैथ्स में ना कुछ टॉपिक हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको हमेशा ध्यान में रखने हैं जब भी आप एग्जाम देने जाएं। Time and work, okay, simple interest, compound interest, यहां से सवाल जरूर आता है। एवरेज एक बहुत ही ज्यादा बढ़िया टॉपिक और एक रेशियो प्रपोर्शन, ये वो टॉपिक हैं जो कि बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में। आई होप आप मेरी बात को समझ रहे हैं। करना सब कुछ है, मैं दोबारा बोल रहा हूं, टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, करना सब कुछ है, लेकिन इन टॉपिक्स के ऊपर थोड़ा सा ज्यादा जोर दीजिएगा, right. So this is very very important for you. तो ये वाली बात का ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूं रीजनिंग की, ओके, अगर मैं बात करता हूं रीजनिंग की, तो रीजनिंग में क्लॉक, मैं जरूर बोलूंगा clock, calendar, okay, syllogism, right. यहां पर नंबर सीरीज बहुत बार पूछी गई है और एक ब्लड रिलेशन बहुत बार पूछा गया है। तो this is very very important. Clock, calendar, syllogism, okay, clock, calendar, syllogism, number series और ब्लड रिलेशन। तो ये कुछ चीजें हैं जो कि आपको जरूर से पता होनी चाहिए जब भी आप एग्जाम देने जाओ। करना सब कुछ है यार, करना सब कुछ है, लेकिन ये कुछ चीजें हैं जो कि अच्छे तरीके से करनी है, राइट। अब मैं यहां पे आया हूं तो मैं बिना सवाल कराए कैसे चला जाऊं? सो जी हाँ, ओके ओके ओके, चलिए बहुत अच्छी बात है। चलो आगे बढ़ते हैं, है ना, आगे बढ़ते हैं और चीजों को आगे एक एक सवाल भी मैं आपके सामने लेकर आना चाहता हूं। ओके, इनफैक्ट दो सवाल, एक मैथ्स का, एक रीजनिंग का, और फिर हम इसको वाइंड अप करेंगे क्लास को। तो आ, सवाल ये कहता है कि आप मुझे बताइए कि अगर ये बच्चों को ना बहुत ज्यादा डाउट आ रहा है। डाउट क्या आ रहा है, बच्चे प्रैक्टिस कम कर रहे हैं। CP of 300 pencils is equal to SP of, writing के लिए क्षमा कीजिएगा, एसपी ऑफ मैं कहूंगा 200 pencils, okay, find profit या लॉस परसेंटेज। बताइए सर, कुछ नया, कुछ बेहतरीन सा, कुछ, कुछ ऐसी चीजें जो मैं आपको दे सकूं, मैं देता रहूंगा। इस सवाल का जवाब दीजिए। CP of 300 pencils is equal to SP of 200 pencils, find the profit and loss percentage. Come on guys. Okay, double practice, जी हाँ बिल्कुल सही जी, कीजिएगा गाइस, शाबाश, जल्दी से। Okay okay, come on come on everyone, शाबाश, कोशिश करेंगे सभी लोग। देखो यार, मैथ्स रीजनिंग डीआई एक ऐसा चीज है जो कि आना ही आना है, हर एग्जाम में आना है, है ना, तो आप इससे बच नहीं सकते, ये आपको छोड़ेगा नहीं, ना ही मैं। ओके, बहुत सही सभी लोग, very good guys, brilliant, absolutely stunning. देखिए अगर मैं यहां पर बात करता हूं सर, तो ये 300 का डबल हो जा-, मतलब इसको मैंने कहा था कि ना आप वैल्यूज को इंटरचेंज कर दीजिएगा, तो वैल्यूज को इंटरचेंज करके आपका सीपी हो गया 200 और आपका एसपी हो गया 300। 200 की चीज आपने 300 की बेची, सिंपल है। 200 की चीज आपने 300 की बेची, ये ट्रिक है जो कि आपका सवाल बहुत ज्यादा आसान कर देगी। तो यानी कि आपको 100 का प्रॉफिट हुआ भाई, 100 का प्रॉफिट किसके ऊपर, कम ऑन 200 के ऊपर, है ना, इनटू में 100। I hope it's clear to everyone guys, जितने भी लोग मेरे साथ बैठे है ना, I hope it's clear to everyone guys, जितने भी लोग मेरे साथ बैठे हैं, एवरीबॉडी जल्दी से एक बार सबका यस आ जाए, एक बारी सबका यस आ जाए। Okay come on guys everyone, 300 200 100 का प्रॉफिट, जल्दी जल्दी बोलिए, जल्दी जल्दी बोलिए। ओके, तो अब यहां पर 200 का प्रॉफिट हो गया, अ, सीपी 200 एसपी 300, तो यहां से 0 से 0 खत्म, 50%। हाँ जी, हाँ जी, जल्दी से। कितने लोग कह रहे थे 200% का प्रॉफिट है? कितने लोग कह रहे थे 200% का प्रॉफिट है? हाँ जी, वो कौन थे वो? इधर आ जाओ जरा, साइड आ जाओ जरा, एक मिनट साइड आ जाओ बेटा जरा, और अपने डेस्क जहां पे भी बैठे हो ना उसके ऊपर खड़े हो जाओ, कान, कान पकड़ के, शाबाश, जल्दी से, शाबाश। दो सौ, 200 वाले जरा साइड आ जाओ बेटे, 6 दिन में पेपर है और ये हाल है तुम्हारे, साइड आ जाओ तुम जरा, नाक कटवा दी तुमने हिस्ट्री में आके। साइड बेटा इधर आ जाओ जरा, इधर आ जाओ जरा, आ जाओ बेटे साइड आ जाओ जरा। ये हरकतें हैं तुम्हारी 6 दिन पहले एग्जाम से हैं, 200%, मतलब तुम्हारे चक्कर में मैं मैथ्स भूल जाऊंगा। मतलब इतने सारे जब 100 बंदे एक साथ बोल देना कि 200% अपने आप पे डाउट हो जाता है एक बार कि 200% ही होगा आंसर, मतलब बुरा हाल है हिस्ट्री में आके ना तुमने, मतलब चलो खैर चलो अब, अब एक और कम बैक करने का टाइम है आपके पास, थोड़ी शर्म कर लेना, मेरी इज्जत रख लेना। सवाल नंबर नेक्स्ट है, और सवाल नंबर नेक्स्ट ये कहता है कि अगर मैंने यहाँ पे लिख दिया, आ, मैंने यहाँ पर लिख दिया बेस्ट, ओके बेस्ट को मैंने लिखा है, मैं कहूँगा कि, आ, यहाँ ये जी एच वी वाई, बेस्ट को मैंने लिख दिया G H V Y, right, okay. हाँ 200 देखकर मैं कंफ्यूज हो गई थी बेटा, इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस देख के मैं भी कंफ्यूज हो गया था कि मतलब कि कैसे हो सकता है। चलिए बेस्ट अगर ऐसे लिखा है तो मैं कहूंगा कि फेम कैसे लिखा होगा, अगर बेस्ट ऐसे लिखा है तो फेम कैसे लिखा होगा। इंतजार कर रहा हूं राइट आंसर का। ये 200 वाले जरा मुझे मिलना यार, इस, इस क्लास के बाद ना जरा मुझसे मिलना एक बार, है ना, जो कह रहे थे 200% profit. Come on guys everybody, come on guys everyone, जल्दी से। बेस्ट अगर ऐसे लिखा है तो फेम कैसे लिखा होगा। ओके बहुत बढ़िया, बहुत सही, बहुत बहुत सही, वेरी गुड। यार एक ना लाइन सिखाई थी आपको, एक लाइन सिखाई थी आपको ऑपोजिट्स याद रखने के लिए, उसको ध्यान दीजिएगा। वो लाइन कुछ इस प्रकार थी, एक बार लाइन कमेंट सेक्शन में भर दो यार, कमेंट सेक्शन में लिखकर कि वो लाइन क्या थी ऑपोजिट वाली। एवरीबॉडी, उफ री मन आज पी के हस by G T C X D W J Q L O V E, right. यहां पर ये लाइन ये सिखाई थी मैंने कि यहां पर अगर यू आगे से 21वें नंबर पे आता है तो पीछे से एफ 21वें नंबर पे आता है, अगर आगे से 8 पे एच आता है तो पीछे से 8 पे एस आता है। तो सिमिलरली ये लाइन मैंने आपको याद कराई थी, है ना। एवरीवन जल्दी जल्दी, ओके सो जी हाँ, एक बार वो लाइन मैं चाहूंगा कि सभी लोग लिख दें और मुझे बता दें कि आपको वो लाइन याद है। जी हाँ, ये लाइनें आने लग गई हैं, वेरी गुड। उफरी मन आज पी के हस, यस एब्सोल्युटली करेक्ट, बिल्कुल सही। तो यहां पर सिमिलरली आपने वही काम करा कि बी के ऑपोजिट वाई आता है, ई के ऑपोजिट वी आता है, यहां पर एच आता है, यहां पर जी आता है, इसको आपने उल्टा लिख दिया, ये रहा। सिमिलरली यहां पर एफ के ऑपोजिट यू आता है, यहां जेड आता है, यहां एन आता है और यहां वी आता है, आपने इसको उल्टा लिखना है, वी एन जेड यू। बहुत बहुत शुक्रिया इज्जत रखने के लिए, है ना। ये आंसर सभी का ठीक है। सो बहुत बढ़िया guys, thank you so very much. और मुझे उम्मीद है कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। जाते जाते एक होमवर्क का सवाल मैं छोड़ के जा रहा हूं। होमवर्क का सवाल मैं ये छोड़ रहा हूं कि आप मुझे बताइएगा दो बजकर दस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा।
दो बजकर दस मिनट पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा। आपको ये इंपैक्ट फैकल्टी का जो हमारा कंसेप्ट था ये कैसा लगा, आपको ये क्लास कैसी लगी, क्लास के सवाल कैसे लगे मुझे ज़रूर बताना, और इस होमवर्क के सवाल का जवाब कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। Thank you so very much, बहुत बहुत शुक्रिया। जल्दी मिलेंगे कुछ और नए, कुछ और बेहतरीन चीज़ों के साथ। अपने कमेंट्स ज़रूर लिखना, अगर हमको लगेगा कि आपको ये कुछ बेनिफिशियल रहा है तो हम ज़रूर एक बार फिर से इसको ट्राई करेंगे। Thank you so much guys, all the best. बहुत जल्दी मिलेंगे एक नए सेशन के साथ। Thank you so very much, all the best.